Hello students, welcome to Maahi biology classes. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हम कि अपनी नीट के लिए अपनी Biology को कैसे प्रिपेयर करें जिसके लिए हम अच्छे मार्क्स नीट में अच्छी रैंक ऑब्टेन कर पाएँ। देखिए, बहुत ही सिंपल है, आपको पता है, हमें सिंपल तो नहीं कहेंगे, मतलब हार्ड मेहनत के आगे सब कुछ सिंपल होता है। आपने मेहनत करनी है, सब कुछ अच्छा होगा। हम ऐसा क्या करें कि हम Biology में टारगेट लेकर चलना है हमें 360 आउट ऑफ 360 मार्क्स का। बच्चे सोचते हैं ऐसा इम्पॉसिबल है, तो ऐसा इम्पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं है। बच्चों के 360 मार्क्स भी आते हैं, बस उसके लिए आपको थोड़ा सा आ, कुछ चीज़ों को फॉलो करना होता है, उसको उसी वे में फॉलो करना होता है जिस वे में आपको बताया जाए। गाइडेंस बहुत ज़रूरी है किसी भी चीज़ के लिए। तो आज हम इस वीडियो में वही देखेंगे हम कैसे ये हो सकता है। हम 360 का टारगेट लेके चलेंगे, कम से कम हमने 350 मार्क्स तक लेके आने हैं नीट के अंदर। तो कैसे प्रिपेयर करें Biology को? देखिए, Biology अगर हमने Biology ली है, हम बायो के स्टूडेंट हैं, हमने हमारा क्या किया है, हमने डॉक्टर बनने के लिए Biology को लिया है, तो मतलब हमारी Biology तो स्ट्रांग होगी ही। Biology वाले बच्चों की ज़्यादातर Biology स्ट्रांग होती ही है। उसको हम और स्ट्रॉन्ग कैसे कर सकते हैं जो हम इतने मार्क्स को ला सकते हैं। हमने Biology में अच्छा स्कोर करके देखिए वहाँ का थोड़ा बर्डन कम हो जाएगा आपका फिजिक्स या केमिस्ट्री में। बाई चांस किसी बच्चे की मान लेते हैं कि फिजिक्स या फिर किसी बच्चे की केमिस्ट्री थोड़ी वीक भी है, तो अगर आप Biology में अच्छा स्कोर करते हैं, जो कि उन दोनों सब्जेक्ट की तुलना में बहुत सिंपल है, बहुत मतलब देखा जाए तो इतना ज़्यादा हार्ड वर्क नहीं है। हम Biology एक इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, हम उसको इंटरेस्ट लेके पढ़ भी सकते हैं और अच्छा स्कोर भी कर सकते हैं, तो वो बर्डन आपका कम हो जाएगा। अगर 340 या 350 मार्क्स आप Biology में ही ले आते हैं तो फिर अगर उधर थोड़ा बहुत कम भी रह जाता है किसी वजह से, मेहनत आपने उसमें भी इतनी ही करनी है, इतना ही हार्डवर्क करना है, बट थोड़ा बहुत हो जाता है, बच्चों का कॉन्सेप्ट वहाँ गलत हो जाता है, हमने क्वेश्चन सॉल्व करना होता है, टाइम मैनेजमेंट वहाँ पर थोड़ा रह जाता है, मतलब किसी भी वजह से अगर हम देखें अगर वो चीज़ हमारी रह भी जाती है तो हम नीट में अच्छा स्कोर कर पाएँ, अच्छे मेडिकल कॉलेज को ले पाएँ। तो आज की इस वीडियो में हम वही बात करेंगे कि हमने कैसे अपनी Biology को तैयार करना है और अभी से तैयार करना है, लास्ट के लिए टेंशन नहीं छोड़ना है, कोई रिग्रेट नहीं छोड़ना है। देखिए हमारा क्या है, Biology का टारगेट है कि हम 360 आउट ऑफ 360 मार्क्स को हमने लेना है नीट के अंदर। बहुत ज़्यादा, इतना ज़्यादा इम्पॉसिबल भी नहीं है, पॉसिबल है, ये हो सकता है कि आप 360 आउट ऑफ 360 भी ले आएँ, बट उसके लिए आपको थोड़ा सा हार्ड वर्क करना पड़ेगा। देखिए अगर आप पढ़ाई अभी कर रहे हैं तो अभी से ही उसको कंटिन्यू रखना है लास्ट तक। आपने लास्ट के लिए ऐसा नहीं है आप सोचेंगे हम 5 मंथ पहले स्टार्ट करेंगे, 6 मंथ पहले स्टार्ट करेंगे, दिवाली के बाद करेंगे और होली के बाद करेंगे और क्रैश कोर्स करेंगे, वो चीज़ गलत है। आप अभी से तैयारी कीजिए अपनी, अभी से हर सब्जेक्ट को अपना टाइम टेबल दीजिए। आपने करना क्या है, आपने टाइम टेबल जो बनाना है, जो भी आप टाइम टेबल सेट करेंगे, देखिए हर बच्चे की कैपेसिटी पढ़ने की, उठने की, खाने पीने की सबकी अलग अलग होती है, तो टाइम टेबल तो आप अपने अकॉर्डिंग ही सेट कीजिए। बस आपने देखना है कि आपने ज़्यादातर अपनी पढ़ाई को प्रायोरिटी देनी है, उसी के लिए ज़्यादा टाइम निकालना है।
आपने क्या करना है, Biology को तो आपने डेली ही पढ़ना है, डेली आपने एन सी ई आर टी रीड करनी है, डेली आपने एम सी क्यू सॉल्व करनी है। फिजिक्स और केमिस्ट्री को आपने क्या करना है, फिजिक्स और केमिस्ट्री में आप एक अल्टरनेटिव, अल्टरनेट डे में करेंगे। जैसे अगर आपने एक दिन आज बायो केमिस्ट्री पढ़ ली है तो आप कल फिजिक्स पढ़ेंगे, उसके बाद फिर केमिस्ट्री, फिर फिजिक्स, ऐसे अल्टरनेट डे पर पढ़ना है। लेकिन Biology को आपने डेली ही पढ़ना है, डेली उसको रीड करना है, पिछला रिवाइज करना है, क्योंकि आपका फिफ्टी परसेंट तक कौन कैरी कर रहा है, Biology कैरी कर रहा है, जहाँ जहाँ पर आ जाता है जूलॉजी और बॉटनी, और दोनों को आपने अच्छे से तैयार करना है। आपने उसको जूलॉजी या बॉटनी समझ के अच्छे से तैयार नहीं करना है, आपने उसको सिर्फ Biology समझ के अच्छे से तैयार करना है। तो ये भी पॉसिबल हो सकता है, ये इम्पॉसिबल नहीं है। तो इस चीज़ को हमने, हमारा टारगेट क्या है, टारगेट है हमारा 360 आउट ऑफ 360। हमने इतने मार्क्स लाने हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हमारा क्या है, टाइम का ही है, हमने टाइम पर ध्यान देना है कि हम टाइम को कैसे मैनेज करेंगे। उसके लिए हमने डेली अपना टाइम टेबल बनाना है। हमने Biology को तो डेली पढ़ना है और हमने फिजिक्स और केमिस्ट्री को अल्टरनेट डे पर लेना है। वो आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, आप अभी टाइम रहते उसको सॉल्व करोगे तो आपने लास्ट के लिए नहीं छोड़नी है चीज़ें। अब देखिए दूसरी चीज़ देखते हैं। अब हम Biology को स्ट्रॉन्ग, मैं Biology के लिए आपको बता रही हूँ, आप इस चीज़ को केमिस्ट्री फिजिक्स से भी जोड़ सकते हैं। देखिए Biology को सबसे पहले हमने क्या करना है, हमने अपने कॉन्सेप्ट को स्ट्रॉन्ग करना है। ये मैंने आपको पहले ही बता रखा है। तो हम कॉन्सेप्ट को कैसे स्ट्रॉन्ग करते हैं, देखिए हमने उसके लिए थ्योरी पढ़नी है, थ्योरी को अप्लाई करना है क्वेश्चंस पर। एक चीज़ और, Biology को पढ़ने, Biology को पढ़ते समय उसको स्ट्रॉन्ग करना मतलब उसके लिए एक चीज़ होती है, हमने हमारे कॉन्सेप्ट के साथ टर्मिनोलॉजी जो होती है उसको स्ट्रॉन्ग करना है। Biology में आपकी जितनी ज़्यादा टर्मिनोलॉजी स्ट्रॉन्ग होगी, आपके कॉन्सेप्ट उतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। जैसे बहुत सारे बच्चे मोनोसियस, डायोसियस, बाइसेक्सुअल, यूनिसेक्सुअल, इन सब में कंफ्यूज रहते हैं। आपकी टर्मिनोलॉजी स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, आपकी Biology खुद ब खुद स्ट्रॉन्ग हो जाएंगी। बहुत सारे टर्म Biology में ऐसे होते हैं जो खुद से अपने उनका मीनिंग क्या होता है वो चीज़ बताते हैं। तो आपको Biology में अपने कॉन्सेप्ट को स्ट्रॉन्ग करना है, कैसे, आपकी टर्मिनोलॉजी को स्ट्रॉन्ग करके। उसके लिए आपने क्या करना है, आपने डेली अपनी एन सी ई आर टी जो है उसको पढ़ना है। आप डेली अपनी एन सी ई आर टी को पढ़ेंगे, से थ्योरी आपने एन सी ई आर टी से पढ़नी है, कॉन्सेप्ट को समझेंगे, फिर उसके बाद आपने एम सी क्यूज़ को प्रैक्टिस करना है डेली। ये डेली का काम है, कोई भी एक दिन संडे वनडे ऐसा कुछ नहीं होता है। जब हम इतने बड़े एग्ज़ाम के, हमारा एम इतना बड़ा है, इतने बड़े एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो कोई संडे वनडे कुछ नहीं होता है। आपने अच्छे से, आप स्टार्टिंग के मंथ में, जैसे आप अभी मई से अगर हम शुरू कर रहे हैं सेशन, हम अपना जो सेशन शुरू करेंगे वो मई से करेंगे, तो आप अगर अभी संडे ले लेते हैं बाई चांस ऑफ रिवाइज़ करने के लिए या फिर ज़्यादा एम सी क्यूज़ प्रैक्टिस के लिए तो चलता है, लेकिन आपने ज़्यादा डे को वेस्ट नहीं करना है। अपने प्रॉपर अपना टाइम टेबल तैयार करना है, अपनी Biology को इतना स्ट्रॉन्ग करना है कि आप अपना फिजिक्स और केमिस्ट्री का थोड़ा बर्डन कम कर पाएँ। होता है Biology के बच्चों के साथ किसी की फ़िज़िक्स थोड़ी वीक होती है, किसी की केमिस्ट्री थोड़ी वीक होती है, तो उसको हमने यहाँ पर पूरा कर देना है। अपनी हमने हमारी Biology को इतना स्ट्रॉन्ग बना लेना है कि हम वहाँ पर अगर थोड़ा कम भी स्कोर करते हैं तो हमारी Neet की रैंक पे ज़्यादा फ़र्क ना पड़े, हम अच्छा मेडिकल कॉलेज अचीव कर पाएँ। ऐसे ही अपने अपनी Biology को तैयार करना है। सिंपल है, हमारा टारगेट बड़ा है, हमने अपने कॉन्सेप्ट को बिल्ड करना है। कॉन्सेप्ट को बिल्ड करने के लिए हमने थ्योरी पढ़नी है। थ्योरी के लिए किसी आप Neet की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपने एन सी ई आर टी के अलावा किसी और चीज़ को नहीं पढ़ना है। थ्योरी के लिए आपने उसे ही पढ़ना है। एम सी क्यूज़ के लिए चाहे जो मैंने बुक बता रखा है, जहाँ पर मैंने बताया था कैसे प्रिपरेशन कर रहे हैं कि किस बुक को लें कैसे क्या, वो आप वहाँ देख सकते हैं। बट अगर आप Neet की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप थ्योरी एन सी ई आर टी से ही पढ़ेंगे, उसको ही सही मानेंगे। ये अगर कोई ईयर एन सी ई आर टी के अंदर दे रखा है तो वही ठीक है, बाकी सारे गलत हैं। तो इस चीज़ को भी ध्यान रखना है कि आपने कोई ईयर कहीं और से नहीं देखना है, कोई कॉन्सेप्ट आपने अपने माइंड में बैठाना है Neet के लिए तो वो आप अपनी एन सी ई आर टी से ही बैठाएंगे, आप कहीं और से नहीं पढ़ेंगे। और Biology में टर्मिनोलॉजी का ध्यान देंगे। जो हम आगे जो हम आपका कोर्स तैयार कर रहे हैं वो इसी सारे बेसिक्स पे तैयार कर रहे हैं कि आपकी Biology बहुत स्ट्रांग हो जाए, आप अच्छा स्कोर कर पाएँ। जो आप अगर दूसरे सब्जेक्ट में थोड़ा वीक हैं तो उसका बर्डन भी कम हो जाए। वैसे एक चीज़ ध्यान रखनी है, आपने दूसरे सब्जेक्ट को भी उतनी ही इंपॉर्टेंस देनी है जितनी Biology को, बस इसका थोड़ा स्कोर ज़्यादा है तो इसलिए मैंने आपको बताया। ये टाइम टेबल में आप अपने सेट खुद कीजिए, आपने सुबह में पढ़ना है, शाम में पढ़ना है, कौन सा टाइम आपका पढ़ने का है, कौन सा टाइम आपको अच्छे से समझ आता है, सबकी कैपेसिटी अलग अलग होती है। तो टाइम टेबल तो आपने खुद से सेट करना है, बस मैंने आपको बता दिया है कि जो टाइम टेबल आप सेट करेंगे उसमें ध्यान रखना है आपको। Biology आपने डेली ही पढ़नी है और सारे एम सी क्यूज़ भी हर सब्जेक्ट के अपने एम सी क्यूज़ भी डेली लगाने हैं, बट आपने जो फिजिक्स और केमिस्ट्री उसको आप अल्टरनेट डे पर भी ले सकते हैं। ये थी हमारी आज की वीडियो। आपको ध्यान रखना है कि हमने फर्स्ट ऑफ मे से एक सेशन शुरू करना है NEET 2021 के लिए। उसके साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, तो वीडियो, वीडियो जो है उसको दूसरों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी उस सेशन के साथ जुड़ सकें। आप लोगों का सपोर्ट होता है तभी सेशन आगे चल पाएगा, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दूसरों के साथ। चलिए फिर मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हम पढ़ते रहिए।